तो आज इस video me ham जानेंगे कि inverter battery ख़राब हो चुकी है या फिर ख़राब नहीं है, इसका हम पहचान कैसे कर सकते हैं। मतलब कि अगर हमारी battery backup देना अचानक से बंद कर दे रही है, जैसे कि पाँच मिनट में ही हमारा battery चार्ज करते टाइम फुल चार्ज बता दे रहा है, और जब हम बैट और इलेक्ट्रिसिटी जाने के बाद जब हम कोई लोड चलाते हैं अपने इन्वर्टर से तो पाँच मिनट में ही हमारी battery डिस्चार्ज हो जा रही हो जा रही है। तो हमारे मन में ये सवाल उठता है कि हमारी battery लग रहा है कि ख़राब हो चुकी है। लेकिन दोस्तों इसकी पहचान आप कैसे कर सकते हो ये हम आपको इस video में बताने वाले हैं। काफ़ी सिंपल तरीका है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आपको करना क्या चाहिए अगर आप, आपको इस तरह का प्रॉब्लम फेस करने को मिल रहा है तो। देखिए, हमारे इन्वर्टर से दो वायर कनेक्टेड रहती हैं हमारी battery में, जो कि एक निगेटिव और एक पॉजिटिव के रूप में होती हैं। सबसे पहले इन दोनों वायर को रिमूव कर लेना है और वायर के ऊपर जितना भी कार्बन्स लगे हुए होते हैं सबको पहले अच्छी तरह से क्लीन करना है, उसके बाद दोबारा कनेक्ट करना है। अगर दोबारा कनेक्ट करने के बाद आपका battery ठीक हो रहा है, पूरी तरह से अच्छे से चार्ज हो जा रहा है, तो समझिए कि आपकी battery में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों कार्बन क्लीन करने के बाद भी आपका battery backup नहीं दे रहा है तो आपको हो, तो हो सकता है कि आपकी battery ऑलमोस्ट डेड हो ही चुकी है। तो आइए हम जानते हैं फाइनली कि कैसे हम पता लगा सकते हैं कि हमारी battery खराब हो चुकी है। तो यहाँ तक वीडियो देख लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को अभी ऑन कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारे घर में जो inverter battery होती है, ट्यूबलर battery, उसके अंदर छः सेल होते हैं और एक सेल लगभग दो वोल्ट का होता है। तो इस तरह से छः सेल मिलाकर के बारह वोल्ट की हो जाती हैं। एक चीज़ मैं यहाँ पर और कहना चाहूँगा, अगर आपकी battery दो घंटा तीन घंटा चार्ज हो रही है तो समझिए कि आपकी battery ठीक ठाक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। बस बैकअप देते टाइम एक मिनट दो मिनट में ही या फिर दस मिनट में आपकी battery backup देना खत्म हो जाती होगी, मतलब दस मिनट में ही डिस्चार्ज हो जाती होगी, तो समझिए कि आपकी battery ठीक है। लेकिन अगर आपको ये लग रहा है कि आपका battery पाँच मिनट में ही फुल चार्ज हो जा रहा है और पाँच मिनट में ही डिस्चार्ज हो जा रहा है, तो हो सकता है कि battery खराब हो चुकी है। तो देखिए, अब हम बात करते हैं कि कैसे हमें पहचान करना है। देखिए क्या होता है, जो जैसा कि हमने आपको बताया कि छः सेल होते हैं और एक हर हर एक सेल दो वोल्ट का होता है, तो इसी तरह से मिल करके छः सेल मिला करके हमारे हमारी battery 12 वोल्ट की हो जाती है। लेकिन उसमें से कोई एक एक भी सेल अगर ख़राब हो जाता है तो हमारा battery जो है मात्र 10 वोल्ट का हो जाता है। तो 10 वोल्ट होने के कारण हम जब इन्वर्टर को कनेक्ट करेंगे अपनी battery से तो 10 वोल्ट जैसे ही होगा तो हमारा battery जो है बिल्कुल बैकअप नहीं देगा, मतलब कि हमारा इन्वर्टर कोई भी लोड हमारा नहीं चला सकेगा। कोई भी उपकरण चलाने के लिए हमें डीसी में बारह वोल्ट की जरूरत होती है, ग्यारह वोल्ट भी रहेगा तो चलेगा, लेकिन उससे कम नहीं होना चाहिए। तो एक सेल भी अगर हमारी battery खराब हो जाता है तो हमारी battery डेड हो जाती है, मतलब डेड कहलाती है, उसको हमें रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो अब हम जानते हैं कि कैसे हमें पहचान करना है। देखिए दोस्तों, जब हमारी battery चार्जिंग कंडीशन में होती है तो छः के छः सेल पानी से भरे हुए होते हैं, छः सेल में।
तो पानी के अंदर क्या होता है, छोटे-छोटे बबल्स निकलते हैं, एकदम छोटे-छोटे। अगर बड़े-बड़े बबल्स निकल रहे हैं तो वो नोटिफिकेशन है कि हमारी battery अब ख़राब होने की स्थिति में पहुंच रही है। लेकिन छोटे-छोटे अगर बबल्स निकलेंगे तो समझिए कि आपकी battery के वो सेल जो है परफेक्ट वर्क कर रहा है। अगर छः सेल में से बबल्स निकल रहे हैं तो समझिए आपकी battery परफेक्ट है। अगर किसी अगर बबल्स नहीं भी निकल रहे हैं तो आपके battery का वो पानी जो है उबलते हुए आपको नजर आना चाहिए। जैसे कि battery चार्ज होती है, जिस तरह से हम पानी को उबाल उबालते हैं उस तरह से पानी के अंदर से कुछ इस तरह का आपको दिख रहा है, जैसे कि आपको परफेक्ट आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। अगर इस तरह के आपके battery से नजर आएंगे तो समझिए कि आपकी battery आपकी battery का वो सेल परफेक्ट है। लेकिन दोस्तों battery की battery चार्ज होने के बाद भी अगर पांच सेल में से बबल्स निकल रहे हैं, आपकी battery का पानी उबल भी रहा है, लेकिन एक battery में कोई भी कुछ नहीं समझ में आ रहा है कि ना वो पानी उबल रहा है ना ना ही उसमें से बबल्स निकल रहे हैं, तो समझिए उस सेल में प्रॉब्लम क्रिएट हो चुका है। तो ये बहुत ही ध्यान से देखना है, छह का छह सेल का पानी उबल रहा है कि नहीं, या फिर उसमें से छोटे-छोटे बबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं कि नहीं। अगर किसी में भी नहीं दिखाई दे रहा है तो समझिए आपका वो सेल खराब हो चुका है। अगर वो सेल खराब हो गया तो आपकी battery किसी काम की नहीं होगी, आपको उसको रिजेक्ट करना पड़ेगा। हालांकि दोस्तों कुछ टिप्स हैं जिससे अगर आपका वो सेल खराब हो जाता है तो उसको दोबारा मतलब कि कोशिश किया जा सकता है कि उसको हम रिकवर कर पाएँ, लेकिन बहुत कम ऐसा केस में देखा गया है कि उसको हम दोबारा रिकवर किया जा सकता है। ओके गाइस, इसको रिकवर करना है तो उसको battery को सर्विस सेंटर में भेजना पड़ेगा, सेल जो है उसको परमानेंट चेंज करना पड़ेगा। ओके गाइस, तो ये होती है battery खराब और नहीं खराब होने की पहचान। ओके गाइस, तो उम्मीद करते हैं इस video में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट जरूर करें। अभी तक इस video को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।